जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Khortha King Official पे। आइए आज हम लोग शुरुआत करने वाले हैं khortha nibandh का। ये दूसरा निबंध संग्रह होगा, ये दूसरा निबंध होगा, है ना। इस निबंध संग्रह का दूसरा निबंध हम लोग आज बात करने वाले हैं। इसमें से बता दें कि khortha nibandh sangrah का परिचय हम लोग पहले देख चुके, देख चुके थे, है ना। पहले हम लोग परिचय बात कर लिए, उसके बाद इसका जो पहला निबंध था सोब टाय चल हे, तो उसके बारे में भी हम लोगों ने जो वो कवर कर लिया है। आज हम लोग इसके दूसरे निबंध पे हम लोग आएंगे, जिसका नाम क्या है, तो बता दें कि इस निबंध स-, ए, निबंध का नाम है बखेडाव में बखेड़ा -लिंग बखेड़ा। तो बखेडाव में बखेड़ा -लिंग बखेड़ा, यह नाम से भी आपको कई सारी चीज़ें स्पष्ट हो गया होगा। इसका अगर अर्थ निकाला जाए तो क्या होगा, झगड़ों में झगड़ा, लिंग का झगड़ा, यानी जेंडर का, कौन स्त्रीलिंग है, कौन पुल्लिंग है, कौन नपुंसक लिंग है, है ना, कौन उभय लिंग है, ये सारी बातें यहाँ पे की गई है। दरअसल यहाँ पे इस निबंध के माध्यम से एक लेखक और बताया गया कि लेखक ने बताया कि एक हमारे मित्र हैं और लेखक, इसको लिखा किसने है, तो B N OHDAR जी के द्वारा लिखा गया यह निबंध है khortha nibandh. तो उनके और उनके एक मित्र के बीच में, ये दोनों के बीच में आपसी बातचीत होता है और उसी में से जो वो बताया जाता है कि किस तरह से अलग-अलग विषयों में लिंग आधारित समस्या जो वो दिखाया गया है, चाहे वो संस्कृत भाषा की बात करें या हिंदी में बात करें या अन्य भाषाओं की बात करें, सभी जगह पे किस तरह से जो वो लिंग के, लिंग समस्या के ऊपर में यहाँ पे बताया गया कि कैसे जो वो लोगों को बांट रखा है। अगर हमारा शरीर है तो शरीर में आँख, ए, अंगुली, नाक, हड्डी, ये सब जो वो पुल्लिंग है और वही हम, ए, स्त्रीलिंग है, और वही हमारे शरीर का दांत, पेट, गोड़, हाथ, ये सब जो वो पुल्लिंग है। यानी एक ही शरीर का अंग है, लेकिन एक जो वो स्त्रीलिंग हो गया और एक अंग जो वो पुल्लिंग हो गया। तो वही बताने का प्रयास यहाँ पे किया गया कि एक ही व्यक्ति जो वो स्त्रीलिंग है और उसके कुछ शरीर के कुछ अंगों को पुल्लिंग बताया गया है। जो व्यक्ति पुल्लिंग में है यानी लड़का है, उसके कुछ अंगों को स्त्रीलिंग बताया गया है। तो वो किस रूप में बताया गया है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे इस निबंध में बात किया गया है। तो उसी एक एक करके हम सारी चीज़ों को समझने का प्रयास करते हैं और सारे प्रश्नों को भी हम लोग हल करने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले बता दें कि यह भी एक व्यंग्यात्मक निबंध है, है ना, या तो फिंगाठी, फिंगाठी निबंध के रूप में हम मान सकते हैं। इस निबंध में हिंदी भाषा में निर्जीव तत्वों के लिंग बोध न की व्यवस्था पर चुटकी व्यंग मतलब किया गया है। दरअसल इसमें से क्या है कि हिंदी में जो व्यवस्था, जो विधि व्यवस्था है लिंग को लेकर के, तो उसके बारे में यहाँ पे बातचीत किया गया है कि किस तरह से लिंग को वो किस रूप में बांट करके रखा गया है। ठीक है, संदेश यह है कि निर्जीव पदार्थ में प्राण नहीं होता है, अतः उसमें लिंग का प्रश्न ही नहीं है, उसे नपुंसक लिंग में रखा जाना चाहिए, परंतु उन्हें भी जो वो जीवधारियों की भांति स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में बांट दिया गया है। यानी यहाँ कहने का, ए, इस बोलने का अर्थ था कि जो व्यक्ति, जो व्यक्ति निर्जीव है, जो वस्तु निर्जीव है, है ना, जिसमें से कोई जीव नहीं है, तो उसको जो वो हम लोग सजीव और निर्जीव के बजाय हमको उसको हमें जो वो उसमें किसमें उसे किसमें रखना चाहिए, तो उसे नपुंसक लिंग में रखना चाहिए, ऐसा बात किया गया है ना, नपुंसक लिंग में। जबकि इसे जो वो अलग अलग रूपों में बांटा गया है। वो उदाहरण भी हम लोग देखेंगे कौन कौन सा उदाहरण है जिसको इस तरह से बांटा गया है। तो ये सारी बातें यहाँ पे की गई है। यहाँ पे बोला गया कि उन्हें, परंतु उन्हें जो वो जीवधारियों की भांति स्त्रीलिंग और पुल्लिंग में बांट दिया गया है। इस निबंध में अगर बात किया जाए तो क्षेत्रीय भाषाओं को जो वो लिंग विधान के मद्देनजर ज़्यादा प्रगतिशील बताया गया है। यानी अगर इस निबंध के आधार पर देखा जाए तो क्षेत्रीय भाषा जो है, है ना, जो क्षेत्रीय भाषा है उन क्षेत्रीय भाषाओं को यहाँ पे बेहतर दिखाया गया है औरों भाषाओं के अपेक्षा। क्षेत्रीय भाषा जो है यहाँ पे, तो उन क्षेत्रीय भाषाओं की तुलना जो वो कह सकते हैं कि और भाषा से अच्छा बताया गया है। यहाँ पे किस माध्यम से बताया गया तो वो सारी बातें हम लोग आगे बात करेंगे। ऐसा इसलिए बताया गया क्योंकि प्राकृतिक लिंग छोड़ करके कोई लिंग विधान का जो वो नहीं देखने को मिलता है। कर्ता या कर्म के लिंग वाक्य को प्रभावित नहीं करते हैं, जबकि हिंदी लिंग विधान में भी काफ़ी परेशानियां होती है। अब यहाँ पे कर्ता और कर्म के आधार पे, यानी या तो कह सकते हैं कि उसके आधार पे बहुत ज़्यादा लिंग में परिवर्तन नहीं देखने को मिलता है क्षेत्रीय भाषाओं में। ऐसा नहीं कि यहाँ पे नहीं होता है, यहाँ पे भी होता है, लेकिन कम में होता है। ठीक है, क्षेत्रीय भाषाओं में कम समस्या देखने को मिलता है औरों भाषाओं के अपेक्षा में। तो चलिए एक एक करके हम शुरुआत करते हैं और सारे प्रश्नों को हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। अगला इसका पहला सवाल है कि बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा ककर लिखल रचना लागे। तो सबसे पहले तो यह पूछा जाएगा कि आखिर में इसको लिखा किसने है। तो बता दें कि उधर निबंध में घुसने के पूर्व में आपको ऊपर से ही प्रश्न पूछ लिया जाएगा कि यह निबंध किसके द्वारा लिखा गया है, तो B N OHDAR जी के द्वारा यह निबंध को लिखा गया है, इस निबंध को। अगला सवाल है कि बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा कैसन रचना लागे, किस तरह की रचना है, तो यह जो वो एक निबंध है। क्लियर हो गया। खोरठा निबंध ये पुस्तक है, है ना, खोरठा निबंध उसी से संबंधित ये एक जो वो निबंध है। क्लियर हो गया। और इसमें से पहला निबंध हम लोग पढ़ चुके हैं, आज हम लोग दूसरा निबंध बात कर रहे हैं। तो अगर आपने नहीं देखा है तो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जाकर के देख लीजिएगा पहला वीडियो। और उसका बाद उसके बाद खोरठा निबंध का परिचय से एक हमने प्रश्न बनाया था, आ, कह सकते हैं कि एक वीडियो बना हुआ है, ज़्यादा लंबा नहीं है, आठ दस मिनट का वीडियो है, उसको आप देख लीजिएगा, वहाँ से सारा क्लियर हो जाएगा आपका। खोरठा निबंध से संबंधित जो जितने भी आपके प्रश्न हैं, कब इसका प्रकाशन होता है, कौन प्रकाशक है, वो सारी बातें इसमें किया गया है परिचय में। बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा कौन भाविक निबंध लागे, तो बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा किस भाव की का निबंध है, तो यह जो वो फिंगाठी भाव का निबंध है।
अगला सवाल है कि बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा कौन किताबें आयल रचना लागे। तो अभी हमने बताया यह जो वो खोरठा निबंध का एक निबंध है। खोरठा निबंध में कुल बता दें कि 12 निबंध आपको पढ़ने हैं, ठीक है। ये jssc cgl के अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे आपको कुल 12 निबंध पढ़ने हैं, जबकि नया जो पुस्तक आया है उसमें से निबंधों की संख्या बढ़ी हुई है। तो आप इन चीज़ों को ध्यान दीजिएगा, ऐसा नहीं कि सब पढ़ने बैठ जाइएगा, आपको केवल 12 ही पढ़ना है। शुरुआत कीजिएगा एक से, सोब टाय चल हे से, और अंतिम जहाँ पे हमें खड़ा हूँ यानी 12वां निबंध जो है यहाँ तक आपको पढ़ना है। जबकि नया पुस्तक जो आया उसमें कुल 17 जो वो निबंध इसमें शामिल है, 5 नया निबंध को जोड़ दिया गया है, जो इसका नया अपडेट आया, नया प्रकाशन आया है। तो इसमें से आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। 2022 का नया प्रकाशन वाला बुक अगर आपने खरीदा होगा तो आपको ध्यान रखना कि आपको केवल 12 निबंध ही पढ़ना है। 12वां निबंध इसका अंतिम निबंध है, हाँ मैं खड़ा हूँ, वहीं तक आपको पढ़ना है। ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल है कि वैसन तत्व जकर से मर्द या जनी के भेद के पता लगो है ओकरा की कहल जाए? तो ओकरा कहल जाए लिंग, है ना। लिंग की पहचान जो वो इस आधार पे करते हैं जिससे स्त्री या पुरुष होने का भेद पता चले, है ना। तो आगे बढ़ते हैं, और भी कई तरीके हैं इसको पहचानने के लिए। जैसे लिंग कहल जाए, लिंग जो वो चिन्ह या निशान के भी कहल जाए, है ना, पहचान से भी हम लोग बता सकते हैं। कोनो वस्तु के अनुमान हो वो है कि आखिर में यह वस्तु जो वो किस तरह का वस्तु है, इससे भी हमको एक आइडिया लगता है लिंग के आधार पे। और सांख्य के अनुसार से मूल प्रकृति के आधार पे भी हम जो वो लिंग की पहचान कर सकते हैं। ये सांख्य के दर, दर्श, सांख्य दर्शन जो हो उसके आधार पे यहाँ पे बात किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये सभी तरीके से जो वो हम लोग लिंग की पहचान कर सकते हैं या लिंग को बताया जा सकता है और समझ सकते हैं। मीमांसा के आधारे लिंग कर निर्णय करल गया जा है। तो बता दें कि मीमांसा के 6 आधार पर जो वो लिंग की निर्णय की गई है। पहला उपक्रम, उपसंहार, अभ्यास, अर्थवता, अपूर्वता और उपयति। ये 6 आधार पे जो वो, ये मीमांसा के आधार पे 6 आधारों पे जो वो लिंग का निर्णय किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी 6। आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है कि आंख, आंगुर, नाक और हड्डी ये कौन रकम के लिंग लागे। अब देखिए ये सभी है शरीर का ही अंग है, है ना, ये सभी शरीर के ही अंग है, लेकिन शरीर के कुछ अंग जो वो स्त्रीलिंग बताया गया है और कुछ अंग जो है वो पुल्लिंग बताया गया है। तो समस्या यही बताया गया है कि आखिर में ऐसा क्यों होता है। शरीर का एक ही एक ही शरीर है और उसमें से कुछ हिस्से जो वो स्त्रीलिंग के अंतर्गत आ रहा है, कुछ पुल्लिंग के अंतर्गत आ रहा है, तो वहां पे अलग अलग रूपों में बांटा गया और दिखाया गया है। तो बता दें कि आंख, अंगुली, नाक और हड्डी ये सभी जो वो स्त्रीलिंग के अंतर्गत आता है, है ना। ये सभी जो वो उंगली टूट गई ना कि टूट गया, ठीक है, उंगली टूट गई हम लोग बोलते हैं ना, नाक ए, नाक टूट नहीं गया, नाक मतलब नाक टेढ़ी है, नाक टेढ़ा नहीं, नाक टेढ़ी है। तो कई बार मतलब इसको जो वो स्त्रीलिंग के रूप में रखा जाता है। हड्डी टूटी है या हड्डी टू, कई बार बोल देते हैं कि हड्डी टूट गया है, लेकिन दरअसल इसको जो वो स्त्रीलिंग के रूप में रखा रखा गया है। ठीक है, आँख को भी जो वो स्त्रीलिंग के रूप में रखा गया है। अब यहाँ पे भी आपको जान करके आश्चर्य होगा कि आँख आँख का अगर पर्यायवाची देंगे नयन, तो देखिए नयन अलग, फिर नयन का अलग अलग लिंग बदल जाता है। तो कई बार ऐसा है कि कुछ के पर्यायवाची ले लीजिएगा तो उसका लिंग बदल जाता है। शरीर का अंग की तो दूर बात है, उसी का पर्यायवाची शब्द जो वो लिंग में परिवर्तन हो जाता है। और कई ऐसे उदाहरण हैं, यहाँ पे उतना उदाहरण तो हम आपको नहीं दे सकते, लेकिन आप याद रखेंगे इन सारी चीज़ों को। चलिए, तो याद रखेंगे, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी ये सभी को स्त्रीलिंग के अंतर्गत रखा गया है। ठीक है, दांत, पेट, गोड़ और हाथ कौन रकमे लिंग लागे? तो बता दें कि ये सभी जो वो पुल्लिंग है। क्या है? ये सभी पुल्लिंग है। अब देखिए वो भी शरीर के ही अंग थे, ये भी शरीर के ही अंग है, लेकिन ये पुल्लिंग के अंतर्गत रखा गया है। अगला सवाल है कि लिंग भेदभाव के लेल कहाँ चौकरा विरहनला के गुलिन के वोटर लिस्ट नाम ना चढ़ हुआ है। तो यहाँ पे लिंग भेदभाव के कारण से ही कहाँ के चौकरा या बृहन्नला गुलिन को जो वो वोटर लिस्ट में नाम नहीं चढ़ाया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा गिरिडीह के। गिरिडीह के बृहन्नला, जब उसके मित्र बोलते हैं कि अगर आपके पास भेदभाव नहीं है लिंग को लेकर के, तो आखिर में जो गिरिडीह के जो चौकरा लोग हैं, है ना, जो बृहन्नला लोग हैं, उन लोगों का जो वो वोटर लिस्ट में अभी तक नाम क्यों नहीं चढ़ा है? अगर लिंग में भेदभाव नहीं है तो ये लोग का नाम जो वो अभी तक वोटर लिस्ट में क्यों नहीं चढ़ाया गया? तो ये सारी बातें यहाँ पे किया गया है। ठीक है, तो वहाँ पे फिर बताया गया कि इनका नाम तो चढ़ने की तो दूर बात है, ये सभी जो वो ये मानने तक तैयार नहीं है, इनके अधिकार को यहाँ तक कि आदमी मानने के लिए इन लोगों को तैयार नहीं है कि ये लोग आदमी हैं, या तो इन लोगों का जो हक अधिकार है उसकी तो दूर बा, बात है, इन लोगों को पहले समाज जो वो एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, तो आखिर में ऐसा क्यों कारण, ऐसा कारण क्या है? ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल इसमें से देखते हैं, पाणिनि पतंजलि का संबंध कौन भाषा से है? तो पाणिनि और पतंजलि इन दोनों का मुख्य रूप में जो वो संस्कृत भाषा से संबंध है, लेकिन कुछ ऐसी रचनाएं जो मिलती है वो हिंदी में भी मिलता है। ठीक है, तो अगर इस तरह का अगर ऑप्शन बनाए हिंदी और संस्कृत दोनों, तब दोनों कीजिएगा, नहीं तो आपको संस्कृत केवल करना है आंसर। तो देख लीजिएगा ऑप्शन जिस तरह से दिया हो उसी के अकॉर्डिंग आप लोग आंसर कीजिएगा। लेकिन मुख्य रूप में ये लोग जो वो संस्कृत संस्कृत में ही ज़्यादातर रचनाएं जो वो संस्कृत में ही की है। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। नाट्यशास्त्र के लिखवैया लागत, नाट्यशास्त्र के लिखवैया कौन है? तो बता दें कि इसके लेखक अगर आपसे पूछ लिया जाए कि नाट्यशास्त्र को किसके द्वारा लिखा गया है, तो ये आचार्य भरत मुनि के द्वारा लिखा गया है नाट्यशास्त्र। ठीक है, बाकी के इन सभी के बारे में आप सभी को पता होगा अच्छे से।
निबंधे दामोदर के की कहल गेल है। अब देखिए दामोदर नदी जो है, है ना, दामोदर नदी को जो वो यहाँ पे किस रूप में बोला गया है, तो बता दें कि इसे जो वो नद पुल्लिंग के अंतर्गत रखा गया है, नद पुल्लिंग के अंतर्गत रखा गया है। जबकि एक और नदी है भेड़ा, है ना, एक और नदी है भेड़ा जिसको हम भैरवी बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, भैरवी बोलते हैं। बता दें कि इसको जो वो नदी स्त्रीलिंग के रूप में रखा गया, इस नदी को जो वो स्त्रीलिंग के रूप में रखा गया है, जबकि दामोदर को जो वो पुल्लिंग के अंतर्गत रखा गया, नद पुल्लिंग इसको बोला गया है, इसको नद पुल्लिंग बोला गया है, जबकि भेड़ा को नदी स्त्रीलिंग बोला गया है। अब ऐसा क्यों बोला गया है? ऐसा जो वो कुछ कुछ आधारों पे ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे कुछ व्यक्ति जो हैं, है ना, वो लोग जो वो उनके आधार पे इस चीज़ को जो वो इस तरह से बांट दिया गया है। दरअसल इसे जो माना गया है वो क्या है कि दामोदर के नद पुल्लिंग और भे, भे, भेड़ा नदी जो है, है ना, भैरवी जिसको बोलते हैं, ये स्त्रीलिंग है। ये दोनों का एक कह सकते हैं कि संगम माना जाता है, एक ऐसा संगम माना जाता है इस क्षेत्र में। कहा जाता है कि रजरप्पा जो वो दामोदर नदी हेठे पश्चिमे से पूरब बहो है और भेड़ा नदी पानी तकर ऊपरे दाहिन बाटले आय के गिरो है। इसीलिए बताया गया है कि यहाँ पे नद और नदी का एक दुर्लभ संगम है, इसीलिए नद जो वो पुरुष यहाँ पे बताया गया है, है ना, नद जो है वो मतलब जो दामोदर नदी है उसको जो रखा गया पुरुष के रूप में रखा गया और भेड़ा को नारी के रूप में रखा गया, यानी स्त्रीलिंग के रूप में रखा गया है। तो ये दोनों आधार पे, अब कुछ वहाँ पे जिसके आधार पे वो सारी निर्णय किया गया है ये तो अलग बात है, लेकिन ये सोचने वाली बात है कि ये भी नदी है, ये भी नदी है, तो उनके नाम पे आधार पे कैसे इस तरह से परिवर्तन हुआ है, ये बातें यहाँ पे किया गया है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। भेड़ा या भैरवी नदी के कहल गेल है, तो भेड़ा या भैरवी नदी को यहाँ पे नदी स्त्रीलिंग के रूप में कहा गया है, जबकि दामोदर को नद पुल्लिंग कहा गया है। इस निबंध के आधार पे हम बात करने है ना, ये आप लोग ध्यान दीजिएगा, हम इस निबंध के आधार पे, इस निबंध में जो जो बातें की गई है हम उसी के आधार पे बता रहे हैं, हम कोई अपना यहाँ पे आ, कह सकते हैं कि अपना हम ज्ञान इसमें से नहीं हम डाल रहे हैं, जो आपको इस निबंध में बताया गया है उसी के आधार पर हम बात कर रहे हैं। क्लियर हो गया? कुछ लोग ऐसा है कि आप लोग फिर अलग अलग बताने लगेगा कि इसमें ऐसा होता है, ये नहीं होता है, तो देखिए जो निबंध में बताया गया है ये निबंध के अकॉर्डिंग हम बात कर रहे हैं। क्लियर हो गया? तो ये आपको ध्यान रखना है। दामोदर नदी का बहाव है, तो दामोदर नदी का बहाव किस रूप में है, तो आप सभी को पता ही है, दामोदर नदी जो वो पश्चिम से पूरब की ओर बहती है। कहाँ पे इसका उद्गम है ये आप कमेंट करके बताइएगा, दामोदर नदी का उद्गम स्थल बताइएगा कि कहाँ से इसका उद्गम होता है।
इसका बहाव जो वो कितने किलोमीटर, कितने वर्ग किलोमीटर में इसका जो वो बहाव है, ये आप कमेंट करके बता दीजिएगा। और इसकी सहायक नदियों के बारे में आपको बता देना है। और साथ ही साथ ये कमेंट कर दीजिएगा कि दामोदर नदी जो वो झारखंड के किन किन जिलों से होकर के बहती है। ये किसी भी नदी को जानने के लिए, पहचानने के लिए और आपको वहाँ से सवाल कवर करने के लिए इतने टॉपिक्स, इतने पॉइंट आपको याद होने चाहिए कि उसका उद्गम कहाँ से हुआ, पहला, वो कितने किलोमीटर उसका जो बहाव क्षेत्र है, किन जिलों से होकर के बहती है, ठीक है, और उसका अंतिम जो है मुहाना जो है, है ना, जो जहाँ पे वो जा कर के नदी जो वो या तो किसी समुद्र में जा कर के मिल रहा है या किसी अन्य नदियों में जो मिल रहा है, उसके बारे में आपको याद रखना है कि उसका अंतिम जो मुहाना है वो कहाँ जा कर के मिल रहा है वो नदी। तो इतने किसी भी नदी के बारे में आपको इतनी याद रखना है और साथ ही साथ इसकी कुछ सहायक नदियों के बारे में। तो किसी भी नदी को अगर आप पढ़ते हैं तो इतनी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। अगर इतना पॉइंट आपको याद है तो वहाँ से और ज़्यादा टॉपिक नहीं पूछा जाता, उससे ज़्यादा सवाल नहीं बनता है। हाँ, हो सकता है कि कुछ ऐसे बांध अगर उस नदी पे उपस्थित हो जो इम्पोर्टेंट है तो वहाँ से प्रश्न बन सकता है। कुछ ऐसे स्थल हैं, जैसे अगर पूछ लिया जाता है, कई बार पूछा जाता है कि रजरप्पा किन दो नदियों के संगम पर है, तो दामोदर और भैरवी या भेड़ा नदी के संगम पर। जमशेदपुर किस नदी के संगम पर है, तो स्वर्णरेखा और खरकई नदी के संगम पर है। तो ऐसे प्रश्न बनाए जा सकते हैं कि कुछ खास स्थल हो, कुछ वैसे तालाब वगैरह हो, बांध हो, डैम हो, तो वो फिर सवाल वहाँ से पूछा जाता है। क्लियर हो गया? तो ये सभी प्रश्नों को आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। निबंधे कौन जगह के नद और नदी के दुर्लभ संगम मानल गेल है? तो बता दें कि रजरप्पा को जो है वो नद और नदी का दुर्लभ स्थल माना गया है, दुर्लभ संगम माना गया है, जहाँ पे नीचे नीचे जो वो बहती है दामोदर नदी और उसके ऊपर में आकर के दाएं ओर से आकर के मिलता है, इसमें से कौन, तो ये आकर के मिलता है भेड़ा नदी या भैरवी नदी, ठीक है, और उसी के संगम स्थल माना गया है, है ना, इन दोनों का संगम स्थल माना गया है। क्लियर हो गया? इसीलिए अलग अलग नदियों को यहाँ पे दामोदर को जो वो नद पुल्लिंग माना गया है, नद पुल्लिंग माना गया है, जबकि इसको जो वो नदी स्त्रीलिंग माना गया है, नदी स्त्रीलिंग माना गया है। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं। बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा निबंध केकर ऊपर लिखल गेल है? तो बखेड़ा में बखेड़ा लिंग बखेड़ा निबंध जो वो किसके ऊपर में लिखा गया है? समाज की जाति व्यवस्था समस्या के ऊपर नहीं, ये गलत है। ये भ्रष्टाचार समस्या के ऊपर नहीं, धार्मिक समस्या ऊपर नहीं, यह लिंग समस्या के ऊपर में लिखा गया है। तो सामाजिक सम, लिंगिक समस्या के ऊपर में यह जो वो निबंध लिखा गया है। और सभी अन्य भाषाओं में जो जो निबंध के साथ में जो समस्या देखने को मिलता है उसी के ऊपर में यह निबंध लिखा गया है। अगला सवाल है कि लिंग कर भेद के लेतारे सही उत्तर के छांटा। दे, देखिए आपको संस्कृत में तीन लिंग देखने को मिलता है। एक तो आपको मिलता है स्त्रीलिंग, एक मिलता है पुल्लिंग और एक मिलता है नपुंसक लिंग।
ठीक है, तीन लिंग आपको देखने को मिलता है संस्कृत में। हिंदी में कितने लिंग है? तो हिंदी में दो आपको मिलता है, एक तो स्त्रीलिंग और दूसरा है पुल्लिंग। तो यहाँ पे केवल दो देखने को मिलता है। फिर खोरठा में आपको देखिए स्त्रीलिंग मिलता है, पुल्लिंग मिलता है, नपुंसक लिंग मिलता है, और कुछ कुछ जगह पे कुछ पुस्तकों में आपको उभय लिंग एक अलग लिंग के रूप में माना जाता है खोरठा में। उभय लिंग किसको कहते हैं? जो स्त्रीलिंग और पुल्लिंग ये दोनों के रूप में जो व्यवहार होता हो उसको उभय लिंग बोल दिया गया है। ठीक है, जहाँ पे स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का पता नहीं चल रहा हो कि हम यहाँ पे स्त्रीलिंग माने या पुल्लिंग माने। जैसे पहुना, तो पहुना जो होता है वो ये नहीं पता चल रहा कि वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है। जैसे खनिहार, अब खाए वाला की पता कि स्त्रीलिंग है कि पुल्लिंग है, सो करनहार यानी करने, ए, जो काम करने वाला होता है, तो उसके बारे में पूछा गया है। ठीक उसी प्रकार से छुआ, अब छुआ से हमको क्लियर नहीं हो रहा है कि वो लड़का है या लड़की है। गिदर, छुआ, है ना, पहुना, ये सब कुछ ऐसे शब्द हैं जो कि उभयलिंगी शब्द माने जाते हैं, जो कि उभयलिंग के अंतर्गत रखा जाता है। बाकी का नपुंसक लिंग आप सभी को पता ही है, है ना। वैसे यहाँ पे शब्दों को रखा जाता है नपुंसक लिंग में जो निर्जीव हैं, है ना, जो निर्जीव के रूप में है उसको रखा जाता है। पुल्लिंग तो पता है, स्त्रीलिंग आपको पता है, तो ये चीज़ें आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। तो इसके आधार पे इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी ये सभी सही है। लेकिन आपको याद रखेंगे अगर सवाल पूछा जाए तो एक और ए ज़्यादातर तीन ऑप्शन मिलेगा, लेकिन अगर ऑप्शन तीन ना हो और चार हो तो आप खोरठा में चार भी आंसर कर सकते हैं, अगर तीन नहीं हो तो, और अगर तीन है तो आप आंसर तीन ही कीजिएगा, ठीक ना। तो ये ध्यान रखिएगा। तो इसमें से कौन सा सही उत्तर है? तो ये सभी सही है। संस्कृत में तीन होता है, हिंदी में दो और खोरठा में तीन। अगर तीन नहीं हो ऑप्शन में तो फिर चार चार कीजिएगा। अगला सवाल है कि राष्ट्रीय एकता जैर मोबाइल कौन भाषाएं मानल गेल देखल जाए है ना, या राष्ट्रीय एकता के जैर मोबाइल जो वो कौन भाषाएं देखल जाए है, है ना, कौन भाषाएं देखल जाए है। तो बता दें कि यहाँ की जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं, क्षेत्रीय भाषाओं में जो वो राष्ट्रीय एकता का जैर मोबाइल देखल जाए, यानी ज़्यादा समृद्ध या ज़्यादा अच्छा बनाया बताया गया है लिंग के आधार पे जो वो अन्य भाषाओं की तुलना में क्षेत्रीय भाषाओं में जो वो ज़्यादा इसमें से विषमता नहीं देखने को मिलता है, ज़्यादा इसमें विषमता जो वो नहीं देखने को मिलता है। ये सारी बातें यहाँ पे की गई है। क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। हामिनकर सांस्कृतिक विशेषता की है, तो हम लोगों की संस्कृति की विशेषता क्या है? पहला तो इसकी विशेषता है श्रम, दूसरा है समता और तीसरा है सह अस्तित्व। श्रम, समता और सह अस्तित्व, क्या इसका अर्थ होता है? तो श्रम तो आप सभी को पता ही है, हमारी संस्कृति में जो आपको ये सारी चीज़ें जो साफ साफ झलकता है, समता भी दिखाई देता है, और सह अस्तित्व यानी लंबे समय तक हम लोग जो वो एक साथ, ए, लंबे समय से एक साथ हम लोग जो वो रह रहे होते हैं, हाँ ना। ये ऐसा नहीं कि आज आज से ये चल रहा है, बहुत पहले से चल रहा है।
देखिए अब यहाँ पे कई, कई बार होता है ना कि देखिए ऐसा नहीं, जरूरी नहीं कि झारखंड में शुरू से आदिवासी ही सिर्फ रह रहे हैं, और भी लोग यहाँ पे निवास कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे प्रभावित कौन किया, तो प्रभावित वो लोग किए जो बाहरी लोग आकर के, जिसको दिकू शब्द दिया गया है ना। तो दिकू जो है ये बाहरी लोग हैं, जो बाहर के लोग आकर के यहाँ पे प्रभावित करता है। बाकी जो पहले यहाँ पे निवास कर रहे थे, चाहे वो अन्य जो भी हों, जो यहाँ पे निवास कर रहे ये तो सभी एक ही थे, लेकिन प्रभावित इनको अगर किया है तो वो बाहरी लोग आकर के किया है, नहीं तो वो पहले से बहुत अच्छे ढंग से सभी लोग एक साथ सह अस्तित्व के साथ में एक साथ जो वो रह रहे थे। लेकिन दिकू यानी बाहर के लोग जो आते हैं, बाहरी लोग जो आते हैं, वो लोग परेशानी की, परेशानी का कारण बनते हैं राज्य में। इस क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। और आज तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी ये सभी जो वो यहाँ की संस्कृति की विशेषता है, श्रम, समता और सह अस्तित्व। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। आज का आखिरी सवाल है कि छुआ और गिदर कौन रकमे लिंग लागे। छुआ और गिदर कौन रकमे लिंग लागे, तो बता दें कि ना ही हम यहाँ पे स्पष्ट कर पा रहे हैं कि ये स्त्रीलिंग है और ना ही हम कह पा रहे हैं कि ये पुल्लिंग है, क्योंकि क्या पता हो सकता है छुआ बच्चा है तो देखिए जैसे बच्चा, तो बच्चा से हमको थोड़ी ना पता चल रहा है कि ये क्या है। सो बच्चा ऐसा शब्द है जो कि यहाँ पे हो सकता है कि वो स्त्रीलिंग भी हो सकता है, लड़का भी हो सकता है, लड़की भी हो सकता है, है ना, दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो ऐसे को हम क्या रखते हैं, उभय लिंग के रूप में रखते हैं, जहाँ पे हम दोनों के रूप में व्यवहार में लाते हैं तो उसको उभय लिंग कहा जाता है। क्लियर हो गया। जबकि नपुंसक लिंग में जितने भी निर्जीव वस्तुएं होते हैं वो सभी निर्जीव को जो है वो इसमें रखा जाता है। हम यहाँ पे खोरठा के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं, ना कि अन्य भाषाओं में, क्योंकि नहीं तो फिर आप लोग कुछ उदाहरण देने लगेगा कि देखिए तो ये तो सजीव है लेकिन इसको अलग रखा गया है, या ये भी निर्जीव है लेकिन इसको दूसरे में रखा गया है। तो वो सारी बातें आपको ध्यान रखना है। हम लोग यहाँ पे खोरठा के आधार पे बात कर रहे हैं। क्लियर हो गया। तो इस तरह से ये सारी प्रश्नों के बारे में आपको समझ में आ गया होगा और उम्मीद करते हैं कि आज का एक क्लास आप सभी को पसंद आया होगा। तो फिलहाल के लिए इतना ही। हम लोग जल्द ही इसका तीसरा जो इसका जो आपका निबंध है उसके तीसरे निबंध पे हम लोग जल्द ही बात करेंगे, बैसका बगरा काम कम। बैसका बगरा काम कम यानी आ, काम काम अधिक करो और बात कम करो, है ना, उसके बारे में यहाँ पे ए, करना है, तो उसके बारे में बात करेंगे, है ना। बैसका बगरा काम कम यानी बात बहुत कर रहा है और काम करिए नहीं रहा है, तो वहाँ पे उल्टा करना है कि काम ज़्यादा करो और बात कम करो, तो उसके बारे में हम लोग जानेंगे अगले निबंधों में। तो फिलहाल के लिए इतना ही और अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।